Guys, welcome back to our channel multi degree education. आज के video में हम बात करने वाले हैं ATMA 2025 का application form, exam date, syllabus, eligibility criteria के रिगार्डिंग में पूरी डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ATMA 2025 का एग्जाम जो है कंडक्ट करवाया जाता है ऑनलाइन मोड में। इसका फुल फॉर्म है AIIMS test for management admission. एक तरह का नेशनल लेवल का एंट्रेंस एग्जामिनेशन है जिसको साल में कंडक्ट करवाया जाता है काफ़ी टाइम्स, वो भी 4 टाइम्स। वो है फेब्रुवरी, मई, जून, जुलाई। एक तरह कंडक्टिंग अथॉरिटी जो है association of Indian management school, जिसके थ्रू आपको एडमिशन मिलता है in various PG courses, MBA, MCA, MMS and PGDM। इसके सबसे पहले इसका ओवरव्यू देख लेते हैं। इसका फुल फॉर्म है AIIMS test for management admission. Multiple time इसके एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। नेशनल लेवल का एग्जाम है for admission into MBA, MMS, MCA, PGDM। Computer based test. Application का जो मोड है ऑनलाइन मोड है। इसके सबसे पहले सेशन की बात करें फेब और मई के सेशन की। Application form फरवरी के लिए स्टार्ट होगा नवंबर 2024 को, वो भी फोर्थ वीक में। मई के लिए सेकंड वीक ऑफ मार्च 2025। Last date है फॉर फरवरी के लिए सेकंड वीक ऑफ फरवरी 2025, मई के लिए थर्ड वीक ऑफ मई 2025। अभी बात करें admit card out होगा फरवरी के लिए first week of February 2025, admit card out होगा मई के लिए fourth week of May. Exam date है थर्ड वीक ऑफ फेब, मई का है second week of May. Application form के बारे में पूरी डिटेल में बात कर लेते हैं। Application form रिलीज होगा वो भी ऑनलाइन मोड में, और भी कब होगा फोर्थ वीक ऑफ फरवरी 2024 को 4 फरवरी के एग्जाम्स के लिए। कैंडिडेट को अपना जनरेट करना पड़ेगा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, जो आपको सेव करके रखना है। ये फ्यूचर में बहुत ज़्यादा आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Application form भरते टाइम आपको education qualification, exam state preference, date of birth, email ID, institute choice, आपको फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करने पड़ेंगे। स्पेसिफिक साइज और फॉर्मेट में होना चाहिए। आपको यूनिक आईडी और पासवर्ड मिल जाता है ईमेल और एसएमएस के थ्रू। और लास्ट डेट है फरवरी 2025। आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको कोई भी करेक्शन फैसिलिटी देखने को नहीं मिलता है। अब इसीलिए Application form भरने के बाद प्रिंट आउट निकाल लेना है फॉर ए फ्यूचर रेफरेंस। अभी हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस की। एप्लीकेशन फीस भी आपको ऑनलाइन मोड के थ्रू पेमेंट करना होता है। आप इजीली पेमेंट कर सकते हो। Credit card, debit card, net banking के थ्रू आप इजीली पेमेंट को कर सकते हो। एप्लीकेशन का जो फीस है नॉन रिफंडेबल और नॉन ट्रांसफरेबल है। जनरल का एप्लीकेशन फीस है 2000 रुपये, फॉर वुमेन के लिए 1500, नॉर्थ ईस्टर्न कैंडिडेट के लिए जो एप्लीकेशन फीस है वह 1000 रुपये है। आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, उसके लिए आपको सबसे पहले उनके ऑफिशियल वेबसाइट में जाना पड़ेगा। वहाँ पे जाने के बाद आपको पेमेंट करना है फीस, वो भी ऑनलाइन मोड के थ्रू। उसके बाद आपको सिस्टम जनरेट करेगा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, जिसका एप्लीकेशन फीस सबमिट करने के बाद उसके बाद आपको सारे डिटेल प्रॉपर तरीके से फिलअप करना है और सारे डॉक्यूमेंट्स आपको स्पेसिफिक साइज और फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है। उसके बाद आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है for a future reference. Eligibility criteria की बात करें, आप इंडियन नेशनल कैंडिडेट होने चाहिए। आपका कोई भी एज लिमिट के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आपका सिंपली बैचलर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, कोई भी स्ट्रीम से हो, कोई भी कॉलेज से हो। मिनिमम आपका 50% मार्क्स आने चाहिए। अगर आप फाइनल ईयर में हो तो अभी आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो।
एग्जाम के पैटर्न की बात करें, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, 3 घंटे का एग्जाम्स होते हैं, एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, 180 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टोटल 6 सेक्शंस होते हैं, एक मार्क्स मिलता है एक करेक्ट आंसर पर, एक गलत आंसर पर 0.25 मार्क डिडक्ट किया जाता है। Syllabus की बात करें, analytical reasoning, verbal skill, quantitative skill, analytical reasoning, verbal skill, quantitative skill, सब में से 30 मिनट्स मिलता है, 30 क्वेश्चंस, टोटल 180 मिनट 180 क्वेश्चंस। Syllabus के बारे में बात करें, वर्बल स्किल के जो टॉपिक है वो sentence completion, reading comprehension, grammar, word meaning, synonym, antonym, jumbled sentence. Analytical reasoning के जो टॉपिक्स है वो है analogies, number series, blood relation, syllogism, coding decoding, verbal logic, visual reasoning etcetera. Quantitative skill के जो टॉपिक है time work, geometry, complex number, quadratic equation, logarithm, function, probability, ratio, proportion, LCM, HCF, percentage, linear equation, permutation, combination, trigonometry. इसके रिगार्डिंग में हमको कोई भी लेटेस्ट अपडेट मिलती है हम आपको न्यू वीडियो के थ्रू आपको अपडेट कर देंगे। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, को सब्सक्राइब कर देना ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.